हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel RJ Gyan classes में। तो ये LHB का जो मेंटेनेंस शेड्यूल है उसके बारे में ये पीडीएफ है और आपको इसमें सब्जेक्टिव टाइप के जो कुछ जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट है, जो कि D one, D two, D three या S S one, S S two, S S three में जो भी इम्पोर्टेंट जो इंस्पेक्शन किए जाते हैं, जहाँ चेक किया जाता है कि कौन सा पार्ट्स डैमेज है या कोरोडेड है, उसको रिप्लेस किया जाए। और इस तरह से क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आते हैं कि जो डी टू शेड्यूल में है उसमें कौन सा पार्ट्स डैमेज होता है या उसको चेक किया जाता है, या डी वन में या S S two, S S three, S S one में। तो उससे संबंधित आपको इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी मिलेंगे और सब्जेक्टिव भी मिलेंगे। थोड़ा सब्जेक्टिव भी है और थोड़ा ऑब्जेक्टिव है। मैंने कोशिश किया है कि कोई भी क्वेश्चन जो है मेंटेनेंस शेड्यूल से आपको नहीं छूटे और पूरी तरह से इसमें जहाँ जहाँ से जो है इसको क्वेश्चन आए हैं अगर एग्ज़ाम में तो उसको भी इसमें सबमिट किया गया है ताकि आपकी कोई भी जो क्वेश्चन है वो नहीं छूटे। तो चलिए शुरू करते हैं इसको कैसे, किस तरह से इसको याद करना है, किस तरह से इसको पढ़ना है और इस तरह से पढ़ना है कि याद हो जाए। तो चलिए एक से शुरू करते हैं। शेड्यूल देखिए, शेड्यूल पीरियडिसिटी मतलब किस तरह से शेड्यूल होता है, अनुरक्षण कैसे होती है। तो सबसे पहले LHB में एक ट्रिप शेड्यूल होता है। ट्रिप शेड्यूल जो कि एवरी ट्रिप में होता है, हर ट्रिप में किया जाता है, ठीक है। तो उसको डी वन में रखा गया है, डी वन उसको कहा जाता है, यानी डी वन शेड्यूल मतलब ट्रिप शेड्यूल कहा जाता है, ठीक है। उसको वीकली शेड्यूल भी कहा जाता है, इसको याद रखिएगा, ऐसे भी क्वेश्चन आ सकते हैं। दूसरा है मंथली शेड्यूल होता है जिसको कि डी टू कहा जाता है और ये thirty days plus minus three days होता है। कहीं कहीं क्वेश्चन में आपको प्लस माइनस थ्री डेज नहीं देगा, सिर्फ थर्टी डेज ही देगा, या किसी डीपली क्वेश्चन ऑप्शन जो बना देगा उसमें आपको plus minus five days, plus minus six days इस तरह से देगा। तो ये भी आपको याद रखना है कि thirty days plus minus three days होता है डी टू का जो शेड्यूल होता है। और तीसरा जो होता है उसका होता है सिक्स मंथली जो शेड्यूल होता है उसको डी थ्री कहा जाता है और वन होता है वो होता है one eighty days plus minus fifteen days. आपको six month plus minus fifty days भी ऑप्शन में हो सकता है या सिक्स मंथ भी ओनली ऑप्शन में हो सकता है, ठीक है। तो इस तरह से आपको याद रखना है कि जो डी वन होता है एवरी ट्रिप होता है, डी टू जो होता है thirty days plus minus three days होता है और जो डी थ्री होती है वो one eighty days plus minus fifteen days होते हैं। उसी तरह शॉप शेड्यूल एक होता है, ठीक है, जिसको कि एस एस कहा जाता है। और एस एस क्या होता है, एस एस जो LHB कोचेज जो हैं वो स्टील के बने होते हैं और स्ट्रॉन्ग होते हैं, वजन में हल्के होते हैं। ICF से हाई जो हाइट है उसकी लंबाई जो उसकी है वो ICF से ज़्यादा होती है, फिर भी इसका वजन हल्का होता है। तो और इसका मेंटेनेंस भी बहुत ज़्यादा दिन पर होता है। जैसे ICF का कोच जो है एटीन मंथ पर पीओएच हो जाता है, लेकिन इसका एटीन मंथ में सिर्फ SS 1 होता है और SS 1 में जो है सिक्स लाख किलोमीटर अगर चल गया है गाड़ी तो भी SS 1 हो जाएगा, या eighteen months plus minus thirty days अगर हो जाता है तो भी गाड़ी का जो है SS 1 यानी शॉप शेड्यूल 1 किया जाएगा, ठीक है। दोनों में से कोई भी हो पहले, यानी कि यहाँ लिखा हुआ है कि which ever is earlier, यानी कि जो पहले होगा। तो क्वेश्चन आपको यही आ सकता है कि जो SS 1 है उसकी जो पीरियडिसिटी, पीरियोडिसिटी जो शेड्यूल है वो क्या है, तो आपको याद रखना है कि eighteen month plus minus thirty days, plus minus thirty days आपको नहीं भी ऑप्शन हो सकता है, मैक्सिमम नहीं ही होते हैं, तो आपको याद रखना है एटीन मंथ, ठीक है, eighteen month plus minus thirty days या सिक्स लाख किलोमीटर, दोनों ऑप्शन में आता है, तो आपको याद रखिएगा। उसी तरह शॉप शेड्यूल 2 होता है और इस सब में क्या-क्या होता है वो नीचे हमने आपको दिया है, वीडियो को पूरा देखिएगा, पूरी तरह से आपको जानकारी मिलेगी शॉप शेड्यूल के बारे में। उसके बाद शॉप शेड्यूल 2 है, ये क्या है, 3 साल पर होता है, यानी कि 36 मंथ, इसको 1.5 साल भी आपको ऑप्शन में आ सकता है ये वाला शॉप शेड्यूल 1 वाला, वो भी आपको याद रखना है। शॉप शेड्यूल 2 जो है 3 इयर्स या 12 लैक्स किलोमीटर, यानी कि 3 साल या 12 लाख, ठीक है, जो पहले होगा उसी में उसकी शेड्यूल करा ली जाएगी SS 2। उसी तरह SS 3 जो होता है, ये सब क्वेश्चन तो आप जानते भी होंगे। SS 3 जो है 6 इयर्स या 24 लाख किलोमीटर, जो पहले होगा उसी में आपको उसकी जो पीरियडिसिटी होती है शेड्यूल वो करा ली जाती है। तो तीनों याद रखिएगा, S S one, S S two, S S three, और वो तीनों याद रखिएगा D one, D two, D three, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक और क्वेश्चन आता है कि जब कोच को लिफ्ट करेंगे तो कौन-कौन सा पार्ट जो है उसमें से रिमूव मतलब हटा लिया जाएगा, खोल लिया जाएगा। ये क्वेश्चन भी आ चुका है, तो इसलिए हमने इसको ऐड किया है कि जब कोच को, अ, उठाया जाता है, लिफ्टिंग किया जाता है, तो कौन सा पार्ट्स डैमेज होने की वजह से उठ जो है वो रिमूव कर लेते हैं, खोल लिया जाता है, तो उन पार्ट्स के नाम यहाँ लिखे हुए हैं। देखिए आप ध्यान से इसको देख लीजिए, आप चाहें तो इसको लिख सकते हैं क्योंकि याद होगा। जो हमसे जुड़े हुए हैं उनको जो है रोल नंबर और नाम लिख के भेजेंगे, ये पूरा पीडीएफ उनको मिल जाएगा। इतने पार्ट्स जो हैं आपको देखिए, जो व्हील सेट्स जो है अर्थिंग इक्विपमेंट के साथ जो है इसको खोल लिया जाएगा, स्पीड सेंसर कवर खोल लिया जाएगा, you I damper जो होता है वो भी खोल लिया जाएगा, सेकेंडरी लेटरल डैम्पर भी खोल लिया जाएगा, roll link from bolster, bolster का जो रोल लिंक है वो भी खोल लिया जाएगा, wire rope pin from bolster है वो भी खोल लिया जाएगा, होस कनेक्शन जो है फ्रॉम बोगी टू कोच का जो होस कनेक्शन है वो भी खोल लिया जाएगा, क्योंकि जब गाड़ी लिफ्टिंग होगी तो वो कनेक्शन नहीं खोलेगा तो टूट जाएगा, ठीक है। सेंटर पिवट सिक्योरिटी प्लेट जो है वो भी इसको खोल लिया जाएगा। Bolster from coach body by means of removing nut and swing nut जो भी है वो भी खोल लिया जाएगा। ऑल एयर ब्रेक जो फिटिंग्स जो है सब खोल लिया जाएगा। कंट्रोल आर्म जो बॉटम कवर है वो भी खोल लिया जाएगा। सेंटर बफर कपलर तो खोल ही लिया जाएगा। ईटीसी का मतलब उससे रिलेटेड जो भी है उसको खोल लिया जाएगा। सीडीटीए जो है कंट्रोल डिस्चार्ज टॉयलेट सिस्टम, ठीक है, वो भी खोल लिया जाएगा। अभी तो बायो टॉयलेट आ गया, सीडीटीएस है नहीं। अंडर स्लग जो वाटर टैंक है वो भी खोल लिया जाएगा, ठीक है, W R A.
और बैटरी बॉक्स तो खोला ही जाएगा, ठीक है। इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स जो उसको वो भी खोला जाएगा। एसी इक्विपमेंट एंड एसी जो है उस हटा लिया जाएगा एसी कोचेस से। तो इतना है। और एक जो है ये क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में बार बार आते हैं और आदमी इसमें कंफ्यूज आप लोग हो जाते हैं। जैसे प्रोडक्शन यूनिट में अगर जो maximum height from rail level का बफर का जो है वो 1105 होता है, ठीक है। लेकिन मिनिमम मिनिमम हाइट जो है ये प्रोडक्शन यूनिट का है 1095 होता है प्रोडक्शन यूनिट में अगर पूछेगा तो, ठीक है। और वही अगर आपको वर्कशॉप में पूछे, जहाँ ये बनती है उसको प्रोडक्शन यूनिट कहा जाता है। और वर्कशॉप में आपसे पूछेगा कि जो हाइट होता है, जो सी बी सी जो कपलर होते हैं उसके जो हाइट होते हैं उस क्या होता है, वो 1105 होता है वर्कशॉप में, और 10 जो है 90 एम एम ये भी जो मिनिमम हाइट है और ये मैक्सिमम ये होना चाहिए। और जनरली आपको पूछे तो 1105 और 1030 आप लगाएंगे, ऐसे ही पूछ दिया तो। तो ये सब तीनों तीन तीन दो ये दो ये, और अभी जो हमने आपको बोला कि जनरली 1105 मैक्सिमम और मिनिमम 1030 होता है, वो भी आप याद रखिएगा। तो छः क्वेश्चन यहाँ से भी आपको बनते हैं। अब देखिए <clears throat> जो डी वन होता है ट्रिप शेड्यूल या जिसको वीकली शेड्यूल कहा जाता है, ठीक है, इसको डी वन भी कहा जाता है, उसमें क्या क्या चेंजेस होते हैं देखिए। Visual inspection of coupler head for damage, coupler head जो है अगर डैमेज है होने की संभावना है या नहीं, उसको विजुअली इंस्पेक्शन करना है, मतलब देखना है, जांच करना है, ठीक है। Inspection for knuckle, inspection of knuckle for damage, inspection जो है नकल का वो भी कर लेना है। ये सब क्वेश्चन आपको आएंगे कि जो नकल का इंस्पेक्शन है, विजुअल इंस्पेक्शन है, या जो कि कपलर हेड है उसका जो विजुअल इंस्पेक्शन है वो कौन से शेड्यूल में किया जाता है, तो ये सब आपको यहाँ आपको देखने को मिल रहा है। Checking for coupler operating mechanism, ठीक है, फॉर डैमेज या लूज बोल्ट अगर है वो भी डी वन में कर लिया जाएगा। ग्रीस ऑफ ग्लाइड रोड और कपलर ऑपरेटिंग मैकेनिज्म, इसको जो है वंस इन थ्री मंथ किया जाता है और डी वन में कर लेना है, ठीक है। उसके बाद चेकिंग फॉर टेल टेल जो होता है रेसेस, जो कि इस होल से उस होल अगर दिख रहा है तो इसका मतलब जो है कि कपलर के जो प्रॉपर कपलिंग हो चुकी है, तो उसको भी जो है प्रॉपर कपलिंग चेक कर लेना है कि कपलिंग अगर नहीं है तो गाड़ी रास्ते में ट्रेन पार्टिंग हो सकता है, मतलब एक बोगी दूसरे बोगी से अलग होगी, जो इंजन से जुड़ा हुआ है वो आगे चला जाएगा, ये पीछे रह जाएगा, ठीक है। तो ये भी आपको प्रॉपर कपलिंग हुई है कि नहीं वो भी चेक कर लेना है। Inspection for coupler carrier supporting device and its spring for crack and breakage, जो सपोर्टिंग डिवाइस है और उसका स्प्रिंग भी जो है वो क्रैक या ब्रेकेज है कि नहीं वो भी आपको जांच लेना है। ये सब डी वन में है, ठीक है। उसके बाद इंस्पेक्शन ऑफ लूज या ब्रोकन, लूज मतलब लूज हो गया है, ढीला हो गया है, ब्रोकन मतलब टूट गया है, मिसिंग मतलब टूट के कहीं खुल के गिर गया है, ठीक है।
of coupler pin support plate and draft gear support plate, ये सब आपको भी चेक कर लेना है। ये सब डी वन में आता है। और भी डी वन में बहुत सारे होते हैं, लेकिन अब उसको डालूंगा तो बहुत सारा बड़ा पीडीएफ भी हो जाएगा और वो सब पढ़ना है तो आप हमको बोलिएगा, आपको अलग से आपको दिया जाएगा पढ़ने के लिए। हालांकि यही काफ़ी है, इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं। अगर आते हैं तो वो जो ऑब्जेक्टिव है उसमें ऐड कर दिया गया है। चलिए उसी तरह डी टू का चलते हैं। डी टू क्या है? All item of D one, जो डी वन में चेक किए वो सारे डी टू में भी चेक होंगे। उसके बाद ये क्या है, visually check of external damage, बाहर से चेक करना है। Wear plate shank, replace wear plate if necessary. Wear plate जो सैंक होता है उसको, या उसको अगर डैमेज है तो उसको रिप्लेस भी कर देना है अगर ज़रूरत है तो। Check height gauge, check height एक सौ one eighty seven point five M M both side near of bolt, इतना इसमें इतना हाइट है कि नहीं वो भी मेंटेन करना है। इसमें हमको सिर्फ यही जानना है कि कौन कौन से पार्ट्स का जो है चेकिंग होता है। सबका डायमेंशन आपको उसके लिए अलग है, डायमेंशन के लिए अलग पीडीएफ है और अलग मटेरियल है। देखिए tighten the M sixteen nut set specific specified height, ठीक है, अप्लाई ग्रीस और वियर प्लेट, ये भी आपको देख लेना है। Check condition of wear plate, replace wear plate if necessary, ठीक है, मतलब कि अगर रिप्लेस करने की ज़रूरत है तो करना है। Visual check of external damage, loose loose bolt, ठीक है, apply grease on slide and slide rods, इसको ग्रीस भी अप्लाई करना है, ये सब डी टू में करना है, ठीक है। अब डी थ्री में क्या करना है, डी थ्री में क्या है, all item of D two, यानी कि डी टू में all item of D one था और डी डी थ्री में all item of D two था। इसका जो मेंटेनेंस के जो पीरियडिसिटी है वन एटी डेज है, यानी कि six month plus minus fifteen days, जैसा कि मैंने ऊपर आपको बताया भी है। चलिए इसमें क्या करना है, coat bare steel areas of coupler head head body and knuckle with Molykote D three two I R on equivalent dry spray, ठीक है, इसमें स्प्रे मारना है वो करा है। Do not spray on knuckle locking, knuckle में ग्रीस तेल स्प्रे इस तरह का कोई चीज़ का इस्तेमाल नहीं करना है, ठीक है, ठीक है, ये स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है। और यही एक क्वेश्चन भी है कि किस कहाँ जो है तेल ऑयल ग्रीस का यूज नहीं किया जाता है, तो आपका आंसर नकल होगा। इससे संबंधित क्वेश्चन, ये सेम क्वेश्चन बहुत सारे एग्जाम में आए हुए हैं। Surface and internal parts like lock E T C, जो इंटरनल पार्ट्स है या लॉक है, ये सब का सरफेस जो है ये सभी चेक कर लेना है, ये डी थ्री में है, ठीक है। Check gap between coupler head and knuckle pin, knuckle with jaw, जो है कपलर हेड और नकल के बीच जो गैप है वो कितना होना चाहिए या कितना नहीं होना चाहिए वो भी चेक कर लेना है, ठीक है, कितना होना चाहिए ये सब आपको सी बी सी कपलर का जो पीडीएफ है उसमें पढ़ लीजिएगा। इसमें हमको डायमेंशन नहीं पढ़ना है। गैप गेज जो है नो गो, ठीक है, या गो, ये दो, दोनों पर जो गेज है उसको लगा के चेक करना है नकल का, ठीक है।
उसके बाद चेक प्रोफाइल गेज गो, वो भी चेक करना है। Conduct anti creep check, anti creep का जो है वो भी चेक करना है। एंटी क्रीप जो है, जो कपलर में जो होता है सीबीसी में, वो भी आपका काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। Examine condition of buff plate, apply grease if necessary, ठीक है। जो बफर का प्लेट होता है उसमें ग्रीस अगर ज़रूरी है तो डालना है, नहीं ज़रूरी है तो नहीं डालना है। Check wear on slide, slide rod and bearing, replace if wear is excessive, जैसे भी ज़्यादा घिस किया है वियर प्लेट तो उसको रिप्लेस करना है। चलिए ठीक है, अब आया है SS one. SS one से ही ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और एस एस थ्री से आते हैं। एस एस टू से बिल्कुल कम क्वेश्चन आता है और जो आता है वो आपको इसमें ऑब्जेक्टिव में रख दिया गया है, ठीक है। चलिए, in condition to item of schedule one, ठीक है, the following shall be attend during shop schedule, ठीक है। वन के अनुसार जो है इस तरह के आपको इंस्पेक्शन करना है, चेक करना है इतने पार्ट्स का। तो सब शेड्यूल वन जो है सबसे पहले अठारह मंथ पर होता है, यानी डेढ़ साल पर होता है, या सिक्स लाख किलोमीटर जो पहले हो, ठीक है, प्लस माइनस थर्टी डेज है, याद रखिएगा। Inspection of coupler assembly by gauge, coupler assembly को अपनी गेज से इस बार चेक करना है, ठीक है। Check knuckle of contour by contour maintenance gauge, knuckle of contour को जो है कंटूर मेंटेनेंस गेज से चेक करना है। Check of free slack in the contour by contour condemning limit gauge, free slack भी चेक करना है, जो कंटूर कंटूर जो गेज होता है सीबीसी का उससे लगा के चेक करना है। Checking of checking of distortion of align wing pocket and guard arm by align wing limit guard arm, guard arm distortion gauge, ठीक है, वो भी चेक कर लेना है। विंग जो पॉकेट है, गार्ड आर्म है, ये सब चेक करना है। Checking of vertical height of aligning wing pocket, ठीक है, guard arm by vertical height, ठीक है, align wing pocket and guard arm gauge, ठीक है। Wear of align wing pocket and guard arm be checked by vertical height, इसमें वर्टिकल हाइट है, ठीक है, कंडेम लिमिट इसमें है, ठीक है, aligning wing pocket guard arm, इस तरह से जो भी चेक आपको बताया गया वो सारे जो है एस एस वन में चेक करना है। Checking of knuckle nose wear, जो नकल नोज होता है उसका वियर कितना घिसाव जो है अनुमानित है, कितना है, तो सबको चेक कर लेना है। चलिए, inspection of anti creep protection measurement of coupler height eleven, ठीक है। उसके बाद जो है कपलर हाइट जो है eleven zero five M from grade level होना चाहिए, वो भी देख लेना है। Maximum vertical centre of knuckle, centre of shank, checking proper locking, changing C B C, checking of functional operation of coupler, जो ऑपरेशन करके चेक करना है, मतलब कपलर लगा के और फंक्शनल ऑपरेशनल भी चेक करना है, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये एस एस वन में करना है और एस एस टू में से ज़्यादा होता नहीं है।
चलिए SS3 देखते हैं। SS3 क्या है, सॉफ्ट शेड्यूल थ्री है। इसमें क्या है, सिक्स ईयर्स या ट्वेंटी फोर लाख किलोमीटर दोनों में से कोई होगा। एस एस टू जो है थ्री इयर्स या ट्वेल्व लाख दोनों में से जो पहले होगा वो कर लिया जाता है। तो सॉफ्ट शेड्यूल थ्री जो है इसमें क्या है, all parts of C C B C, ठीक है, L I accessory to admi dismantled and overhauled as per O E M manual. इसको क्या करना है, पूरा आइटम जो है उसको निकाल लेना है, उसको बढ़िया से उसको जो है एक सर्विसिंग जिसको बोल सकते हैं उस तरह से ओवरहॉलिंग करना है, ठीक है, और तब उसको फिर से लगाना है। Visual inspection be made of crack damage distortion E T C. और उसको जब आप आई ओ आई जो कर रहे हैं, जो इसका सर्विसिंग कर रहे हैं, उसमें आपको चेक भी करना है कि कोई भी पार्ट्स डैमेज या क्रैक तो नहीं है, अगर है तो उसको रिप्लेस करना है, ठीक है। उसके बाद checking wear toggle, lock, lift, lever, E T C, ये सब भी चेक कर लेना है और सबको इसी तरह से चेक करना है। Checking for wear coupler, shank wear plate, ये भी चेक कर लेना है। Checking for wear lock of knuckle pivot pin and, मतलब कि जो भी पार्ट्स जो हैं वो पूरी तरह से खुलेंगे, उसका बढ़िया से सर्विसिंग होगा, उसका पी ओ एच होगा और उसके बाद उसको उसमें सेट किया जाएगा, ठीक है। Draft gear, rubber pad, E T C checking for compressive value, ठीक है, वो भी कर लेना है। Final assembly and checking of function operation of coupler, वो भी कर लेना है। उसके बाद देखिए कुछ जो ICF है उसमें भी एक दो क्वेश्चन बनते हैं तो उसको भी हमने इसमें डाला है। प्रिवेंटिव मेंटेनेंस जो शेड्यूल होता है, प्रिवेंटिव मेंटेनेंस, ठीक है, तो उसमें एक भी होता है trip schedule, A schedule, B schedule, C schedule जो है उसको आई ओ एच में बदल दिया गया है, नाइन मंथ का कर दिया गया है, ठीक है। इसको हाफ ईयरली पहले था लेकिन अब नाइन मंथ का आई ओ एच में उसको ऐड कर दिया गया है। तो ट्रिप शेड्यूल एवरी ट्रिप होता है, ठीक है। उसके बाद शेड्यूल ये जो है ए मंथली होता है, प्लस माइनस थ्री डेज होता है। शेड्यूल बी जो है क्वार्टरली होता है, यानी three month plus minus seven days होता है। सी जो है पहले सिक्स मंथ का था यानी हाफ ईयरली था, लेकिन अब नाइन मंथ का हो गया है, plus minus thirty days, plus thirty या माइनस जीरो, यानी कि एक एक महीने बढ़ सकता है लेकिन घट नहीं सकता है। तो इस तरह से आपको सब शेड्यूल है। अब कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जिसके बारे में आप पढ़ेंगे और ठीक है। चलिए ए देखिए, what is the frequency of schedule A for coaching stock. Coaching stock में जो ए शेड्यूल है वो क्या है, one month plus minus thirty day three days, जैसा कि हमने आपको अभी ऊपर बताया। उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है, under which schedule single single car test rig carried out, मतलब सिंगल कार टेस्ट रिग जो होता है वो आई ओ एच शेड्यूल में होता है, ठीक है। उसके बाद तीन नंबर जो है, which schedule dirt collector in coaching stock should be clean. जो डर्ट कलेक्टर होता है, ठीक है, डर्ट कलेक्टर होता है जो कि जो धूल कण जो है उसको जो है साफ करता है, तो वो ए शेड्यूल में होता है, ए शेड्यूल में, ठीक है। और ए शेड्यूल होता कब है, one month plus minus three days होता है, तो ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद देखिए एक सी शेड्यूल से क्वेश्चन आता है, उसमें आपको नन ऑफ the above रहेगा, आप उसी को लगा देंगे, क्योंकि इसका तो है चेंज हो गया है, तो आप इसको डी लगाएंगे, फोर का डी लगाएंगे। उसके बाद पाँच देखिए, inspection of earthing equipment of wear of carbon bars, जो अर्थिंग इक्विपमेंट में कार्बन बार जो है को हिसाब जो है वो चेक करना है, तो उसमें क्या है डी वन डी टू में, डी वन डी थ्री में इसको चेक करेंगे, तो पाँच का हो जाएगा डी। छः देखिए इंस्पेक्शन ऑफ ग्रीस ओजिंग, ये ओजिंग है, ठीक है, ओ है, grease oozing from anti roll bar, जो एंटी रोल बार होता है बियरिंग, तो उसमें जो ग्रीस का रिसाव जो होता है वो आपको चेक करना है D one D two D three में, क्योंकि ये सेंसिटिव मामला है, क्योंकि ग्रीस जब ओजिंग होगा तो आग भी लग सकता है, ठीक है। और ब्रेक का सिस्टम का हो गया या सीबीसी कपलर का हो गया, वो हर शेड्यूल में चेक करना है, क्योंकि ये सब सेंसिटिव मामला है, तो वैसे भी याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन क्या बोलता है, lubrication of all pins and bushes of brake caliper assembly in L H B coaches are done. जो ब्रेक कैलिपर असेंबली है उसमें जो लुब्रिकेट करेंगे, मतलब जो उसका लगाएंगे उसमें ग्रीस या जो ऑयल लगाएंगे, तो उसमें उसको किस शेड्यूल में करेंगे, उसको डी वन या डी टू या डी थ्री में करेंगे, ठीक है। इसका हो जाएगा बी। उसके बाद थ्री क्वेश्चन नंबर एट क्या है, checking of tail tail tail, ठीक है, टेल टेल we Grove जो होता है, तो हमने आपको बताया वो चेक करना है D one D two D three तीनों में चेक करना है। उसके बाद cleaning of air filter, air filter जो एल एच बी का होता है वो डी टू और डी थ्री में होता है, चेक होता है, क्लीन होता है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, in which schedule checking of functionality of brake equipment and hand brake equipment to be done. जो ब्रेक इक्विपमेंट जो है, ब्रेक के जो सभी सामान हैं उसके जो पार्ट्स हैं उसको वो कब चेक करना है, हैंड ब्रेक का भी जो पार्ट्स है उसको D one D two D three में चेक करना है। जैसा कि हमने बताया कि ब्रेक ये सब का मामला जो है सेंसिटिव होता है और हर शेड्यूल में उसको चेक करना है, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए, जो how many maintenance schedule are generally done in primary maintenance depot. जो प्राइमरी मेंटेनेंस डिपो में तीन प्रकार के शेड्यूल होते हैं, सभी जानते हैं। उसके बाद देखिए जो डी वन होता है वो एवरी ट्रिप होता है। अभी आपने ऊपर को अच्छा से देख लिया होगा तो सभी क्वेश्चन जो उसी से संबंधित आपको आएंगे और एक बार रिवीजन हो जाएगा, कुछ नए क्वेश्चन भी आपको दिख सकते हैं। तो ट्वेल्व का हो जाएगा ए। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखिए, frequency of D two schedule, जो डी टू होता है वो thirty days plus minus three days होता है। जो डी टू शेड्यूल होगा वो thirty days plus minus three days होगा। उसके बाद जो फ्रिक्वेंसी ऑफ डी थ्री जो है six month plus minus fifteen days या one eighty days, one eighty days plus minus fifteen days होता है। उसके बाद फिफ्टीन है, intensive cleaning of coaches should be done. जो इंटेंसिव क्लीनिंग होगा वो डी टू या डी थ्री में होगा, डी वन में नहीं होगा, ध्यान रखिएगा, डी टू या डी थ्री में होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या है, Inspection of vestibule and its rubber fitting for damage is done in, जो रबर फिटिंग है या वेस्टिबुल होता है जो कि एल एच बी कोच के पहले जो डब्लू लगा रहता है, मतलब कि जो यू आई सी जो रबर होता है, जो एल एच बी कोच के जो लास्ट छोर होता है, ठीक है, ये गेट हो गया और यहाँ जो यू आई सी जो रबर दो लगे रहते हैं उसी को वेस्टिबुल कहा जाता है। उसका जो रबर है उसको चेक करेंगे तीनों शेड्यूल में, डी वन, डी टू और डी थ्री में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन देखिए, हम्म, trough cleaning and removing dust rust accumulated at pillars is done. जो ट्रफ होता है उसमें जो धूल कण ये सब हो गया, उसको साफ करने का जो है वो डी थ्री में होगा, ठीक है, क्योंकि वो बहुत अंदर का काम है। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन देखिए, Examination sole bar corrosion is done, जो सोल बार में कोरोड हो गया है कि नहीं हो गया है वो भी डी थ्री में होगा, अगर हो गया है तो उसको उसका रिपेयर किया जाएगा, ठीक है। Touching of damage paint inside and outside, जो पेंट जो है उसका डैमेज हो गया है तो उसको टचिंग करेंगे, जहाँ जहाँ से उड़ गया है वहाँ उसको, ए, उसको फिर से रिप्लेस करेंगे, मतलब अच्छा से पेंट किया जाएगा, तो वो हो जाएगा D two and D three में। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देखिए, checking for bogie bolster assembly and cracked E T C, ये सब जो है D one, D two, D three तीनों में होगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिए, washing of bogie frame thoroughly with water jet, ये सब डी टू और डी थ्री में होगा जो। उसके बाद question number twenty, checking of functionality of air brake equipment and hand brake equipment, ये D one, D two, D three में हो गया। हमने बताया ब्रेक जैसे ही आए, सी बी सी कपलर से संबंधित आए, तो ये सब तीनों शेड्यूल में हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए, carrying out of functional test of pneumatic brake system, ये भी ब्रेक से सिस्टम है तो तीनों में आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखिए, checking of air hose is done in, जो एयर होज है उसको भी D one, D two, D three तीनों में चेक किया जाए क्योंकि वो भी ब्रेक, ब्रेक से संबंधित है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखिए, verifying the clearance between each pad and disc surface, pad और डिस्क सरफेस के बीच जो क्लियरेंस है वो किसमें होगा, तो डी टू, डी थ्री में होगा। उसके बाद देखिए इंस्पेक्शन ऑफ, सॉरी चलिए उसके बाद है question number twenty six, inspection of earthing equipment of weir of carbon bars, ये जो है ये D two and D three में होगा, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन देखिए, checking of crack damage of spring, spring है तो वो भी सेंसिटिव मामला है तो ये हर शेड्यूल में भी चेक किया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट देखिए, Checking of dampers its rubber elements is done in, dampers और रबर एलिमेंट जो है उसको चेक करना है तो क्या है, डी वन, डी टू और डी थ्री शेड्यूल में उसको चेक किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन देखिए, checking of bearing for hot and grease leakage is done in, जो बियरिंग है उसका D one, D two, D three schedule में चेक, चेक किया जाएगा, ग्रीस कुछ लीकेज है क्या है नहीं है, ठीक है, तो ये सब चेक किया जाएगा। तीनों शेड्यूल में डैम्पर्स जो भी है तीनों शेड्यूल में चेक किया जाएगा। व्हील प्रोफाइल की जो गेज है वो भी तीनों शेड्यूल में चेक किया जाएगा, ठीक है। तो थर्टी का भी देख लीजिए, सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखिए, inspection of rotation limiter is done in, जो रोटेशन लिमिटर है वो D one, D two, D three schedule में किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखिए, checking of tread diameter and wear of wheel profile is done in, ये डी थ्री शेड्यूल में होगा, ठीक है। उसके बाद question number thirty three, inspection of grease oozing, ठीक है, out of anti roll bar bearing is done in, ये भी D one, D two, D three schedule में चेक किया जाएगा। Lubrication of all pins and bushes is done in, ये डी टू शेड्यूल में किया जाएगा। उसके बाद inspection of coupler head knuckle for damage in checked, ये क्या है, D one, D two, D three schedule में चेक किया जाएगा। Checking of tell tale races ensuring proper coupling is done in, ये जो है ये D one, D two, D three schedule में चेक किया जाएगा। अभी हमने ऊपर भी आपको ये लिखा हुआ बता दिया था। चेकिंग फॉर कोरिएडर, ठीक है, connection for external damage and entry of foreign bodies is done in, तो ये कुछ अलग से जो है धूल कण ये सब जो आ जाता है, ए, इस-, उसको चेक करने के लिए वो D one, D two, D three में किया जाएगा। उसके बाद है cleaning of air filter D two, D three schedule में चेक किया जाएगा। Draining of air tank, air tank का जो ड्रेनिंग है वो भी D one, D two, D three में से चेक किया जाएगा क्योंकि ये ब्रेक से रिलेटेड है। Inspection of seats, luggage rack E T C, ये डी टू में चेक किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद स्लाइडिंग जो डोर है ये सब का जो निरीक्षण है D one, D two, D three में चेक किया जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर जो फोर्टी टू है उसमें lubrication of door seal with silicone paste is done in, ये डी थ्री में किया जाएगा। SS 1 का जो शॉप शेड्यूल क्या बोला जाता है उसको, तो शॉप शेड्यूल वन बोला जाता है। बहुत ही ईजी प्रश्न है क्योंकि आपने ऊपर पढ़ लिया तो अभी इजी लग रहा है। जहाँ शॉप शेड्यूल जो किया जाता है वो कहाँ होता है, तो वर्कशॉप में होता है। शॉप शेड्यूल जो है वर्कशॉप में होते हैं। SS 1 की जो फ्रिक्वेंसी है वो eighteen months plus minus thirty days है, ठीक है। With respect of kilometre S S one वो क्या है, सिक्स लाख किलोमीटर है। उसके बाद फोर्टी फाइव देखिए, frequency of S S two, S S two की फ्रीक्वेंसी क्या है, थ्री इयर्स है, ठीक है।
With respect of kilometre S S two क्या है, ट्वेल्व लाख किलोमीटर है। फ्रीक्वेंसी ऑफ SS 3 क्या है, सिक्स ईयर्स है, किलोमीटर के हिसाब से ट्वेंटी फोर लैक्स है। ये पीडीएफ देखिए, अगर पीडीएफ अगर आप लेना चाहते हैं तो अपना रोल नंबर और नाम लिख के भेजिएगा, आपको मिल जाएगा। जो नए हैं, जिन्होंने रोल नंबर नहीं लिया है, जो हमसे नहीं जुड़े हैं, तो वो हमसे जुड़ जाएं। जुड़ने के लिए बहुत ही कम फी रखा गया है, बस तीन हज़ार रुपये आपको ज्वाइनिंग फ़ी है, जिसमें आपको सारे मटेरियल, ये भी मटेरियल और जो भी मटेरियल रेडी होते हैं वो मिल जाएंगे। सिर्फ आपको टेस्ट सीरीज़ का क्वेश्चन टेन ही मिलेगा, क्योंकि टेस्ट फी पेड करके सभी देते हैं, तो आपको शुरू में टेन जो टेस्ट सीरीज़ का क्वेश्चन मिलेगा और बाकी टेस्ट सीरीज़ के लिए हंड्रेड पर मंथ लगेगा। ठीक है, चलिए ठीक है, वीडियो को समाप्त करते हैं दोस्तों। जय हिंद।